चाहे प्राकृतिक रूप से घटना घटित हो या इंसानों निर्माण से, पृथ्वी पर कुछ घटनाएँ इतनी हैरान करने वाली होती हैं कि वे वैज्ञानिकों को भी हैरान कर देती हैं। रात के आसमान को रोशन करने वाली अजीबोगरीब रोशनी से लेकर हैरान कर देने वाले जीवों और रहस्यमय घटनाओं वाली जगहों के बारे में आज हम बात करेंगे। हेस्डालेन की रोशनी। लगभग हर रात नॉर्वे के हेस्डालेन के रहने वाले एक रहस्यमयी घटना देखते हैं, जिसके बारे में सोचने के लिए आप मजबूर हो जाएँगे। वहाँ रात में घाटी के ऊपर चमकीली नाचती हुई रोशनियाँ दिखाई देती हैं, जो टिमटिमाती हैं, अपना आकार बदलती हैं और फिर अगली रात तक गायब हो जाती हैं। 1930 के 10 साल में पहली बार रोशनी दिखाई देने के बाद से साइंटिस्ट दशकों से इस घटना का ध्यानपूर्वक स्टडी कर रहे हैं। घाटी पर रहने वाले ने इस घटना को अलग नजरिए से देखते हैं। एक सिद्धांत के अनुसार आकाश में अजीब रोशनियाँ इस वजह के कारण दिखाई देती हैं कि घाटी में से निकलने वाली झील रेडियोएक्टिव है और इसके रैंडम पार्टिकल्स एटमॉस्फेयर चले जाते हैं, जो आकाश में टूटकर चमकदार रोशनी बनाते हैं। एक दूसरे सिद्धांत ये भी सुझाव देता है कि हेस्टेलन सल्फ्यूरिक एसिड से भरा होने के कारण आकाश में एक रोशनी दिखाई देती है। सल्फर पानी के साथ रिएक्शन करता है, इसलिए रिएक्शन के कारण आकाश में चिंगारी दिखाई देती है। लेकिन इस घटना को समझाने वाला अभी भी कोई सटीक उत्तर नहीं है। दरवाज़ा तुर्कमेनिस्तान में एक गड्ढे का नाम है जो 40 सालों से लगातार जल रहा है। ये सिंकहोल उनहत्तर मीटर चौड़ा और 30 मीटर गहरा है। ये काराकुम रेगिस्तान के सेंटर में है, जो देश के कुल क्षेत्रफल का लगभग 70 प्रतिशत है। प्राकृतिक गैस भंडार के मामले में तुर्कमेनिस्तान विश्व में चौथे स्थान पर है और दरवाजा क्रेटर देश की राजधानी अशगाबात से लगभग 270 किलोमीटर उत्तर में डकार क्षेत्र में गैस क्षेत्र के बीच में है। इस गड्ढे को दरवाजा गैस क्रेटर या द गेट ऑफ हेल के नाम से जाना जाता है। ये गड्ढा 1971 में जियोलॉजिस्ट्स ने एक गैस ड्रिलिंग के समय बना था। ड्रिलिंग के समय जमीन धंस गई थी और एक बड़े गड्ढे में बदल गई, जिससे मीथेन गैस का रिसाव होने लगा। इस गैस को रोकने के लिए वैज्ञानिकों ने इसमें आग लगा दी, ये सोचकर कि कुछ दिनों में गैस जलकर खत्म हो जाएगी। लेकिन ये गड्ढा तब से लगातार जल रहा है। अंतहीन तूफान। वेनेजुएला के पश्चिम में कैटाटुम्बो नदी के ऊपर एक तूफान चल रहा है, जहां प्रति घंटे सैकड़ों बार बिजली गिरती है, जो लगभग कभी नहीं रुकता। ये तूफान हर दिन शाम सात बजे शुरू होता है और दस घंटे तक चलता है। ये घटना हर साल 260 दिनों तक दोहराई जाती है। इस वजह से इसे रेलैम्पगो डेल कैटाटुम्बो भी कहा जाता है। ये घटना दुनिया में सबसे ज़्यादा बिजली गिरने वाली जगहों में से एक है।
और इसे वेनेजुएला का नेचुरल लाइट हाउस कहा जाता है, क्योंकि यह रात में नाविकों को गाइड करता है। इस प्राकृतिक घटना का कारण कोई नहीं जानता। बताया जाता है, ये बिजली के बोल्ट किसी तरह पास के दलदल में मौजूद यूरेनियम से जुड़े होते हैं, लेकिन वैज्ञानिक इस बारे में कंफर्म नहीं है। वैज्ञानिकों के अनुसार कैटाटुम्बो में बिजली गिरने की घटना कुछ पर्वतों के कारण होती है, जिन पर एंडीज पर्वत से आने वाली गर्म हवा और ठंडी हवा की धाराएँ आपस में टकराती हैं। फिर हवाएँ तेजी से वाष्प में बदल जाती है, पहाड़ी नदी और आसपास के सभी जगहों से मीथेन के साथ मिल जाती हैं, जिसके कारण तूफान आते हैं। कैटाटुम्बो तूफान एक अनोखा मौसमीय घटना है। कराचाय झील। सोवियत संघ में कई परमाणु सुविधाएँ थीं, जिनमें से कई खतरनाक और खराब तरीके से एम्प्लॉयड थीं। इनमें से एक कराचाय झील है, जो रूस के चेल्याबिंस्क में है। इस झील में पूरे ग्रह पर किसी भी दूसरे जगह की तुलना में सबसे ज़्यादा रेडियो एक्टिव मटेरियल है। यह इतना खतरनाक है कि अगर आप इस झील के पास खड़े हो जाएं, तो एक घंटे के भीतर आपकी मौत हो सकती है। कराचाई झील के आसपास का इलाका इतना रेडियोधर्मी है कि उन्नीस सौ सत्तावन में चेरनोबिल में भी कोरेची न्यूक्लियर एनर्जी प्लांट में एक दुर्घटना के बाद विस्फोट हो गया था।
Was the first weapon of its kind ever created.
तेईस हजार kilometre के दायरे में रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल्स छोड़े गए। इससे तबाही से बचने के लिए झील को कंक्रीट से भर दिया गया, लेकिन इसके बावजूद भी यह इलाका अभी भी बहुत खतरनाक और प्रदूषित बना हुआ है। डेविल्स केटल फॉल्स, ये झरना मिनेसोटा में है और पृथ्वी पर सबसे रहस्यमयी जगहों में से एक है। इस झरने की सबसे दिलचस्प बात यह है कि झरने के ऊपरी हिस्से में पानी दो हिस्सों में बन जाता है। एक हिस्सा नॉर्मली नीचे की ओर बहता है, जबकि दूसरा हिस्सा एक बड़े गड्ढे में गिरता है, जिसे डेविल्स केटल कहा जाता है। यही गड्ढा रहस्यमय बना हुआ है, क्योंकि वहां गिरने वाला पानी कहाँ जाता है, इसका कोई ठोस प्रमाण अभी तक नहीं मिल पाया है। सुर्त्से द्वीप, आइसलैंड। आइसलैंड के दक्षिणी तट से लगभग 32 किलोमीटर दूर पर सुरत्से द्वीप है, जो लाखों साल पहले नहीं बल्कि ये द्वीप 14 नवंबर उन्नीस को समुद्र के नीचे ज्वालामुखी विस्फोट के कारण बना था। ये 130 मीटर गहरे समुद्र में है। यह विस्फोट उन्नीस से उन्नीस सौ सड़सठ में ज्वालामुखी विस्फोट समाप्त हुआ। अब इसकी सबसे ऊंची चोटी समुद्र तल से लगभग पाँच सौ अट्ठावन फीट ऊपर हो गई। यहाँ पर जाने की इजाज़त नहीं है। इस जगह सिर्फ साइंटिस्ट को आने की इजाज़त है। ऐसा इसलिए है क्योंकि ये द्वीप पौधों और जानवरों के कॉलोनाइजेशन की स्टडी करने के लिए एक नेचुरल लैबोरेटरी बन गया है। जब 1965 में विस्फोट अभी भी जारी था, तब आइसलैंड की सरकार ने 1965 में सुरत्से को डिक्लेयर्ड नेचर रिजर्व बना दिया, ताकि ये जानने के लिए पौधे, कीड़े, पक्षी, सील और जीवन के और रूप समय के साथ द्वीप पर कैसे विकसित होते हैं।
2008 में यूनेस्को ने सुरतसे को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स बन गया। स्नेक आइसलैंड ब्राज़ील के कोस्ट के पास एक छोटा सा द्वीप है। ये द्वीप दुनिया के सबसे खतरनाक जगहों में से एक है, क्योंकि यहाँ बहुत बड़ी संख्या में गोल्डन लांसहेड वाइपर जहरीले सांप पाए जाते हैं। कोई भी इंसान स्नेक आइलैंड पर पैर रखकर अपनी जान जोखिम में डालने की हिम्मत नहीं करता। स्नेक आइलैंड को इल्हा दा क्विमादा ग्रांडे भी कहते हैं। इस द्वीप पर मैक्सिमम 4000 गोल्डन लांसहेड रेंगते हैं। ये धरती पर पाए जाने वाले सबसे जहरीले सांप हैं। कोडिन्ही, भारत। दुनिया की तरह भारत में भी कई रहस्यमयी जगहें हैं। केरल राज्य के मलप्पुरम जिले में एक गांव है। इस गांव में करीब सैकड़ों परिवार रहते हैं। माना जाता है कि दुनिया का इकलौता गांव है जहां पर सिर्फ जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। इस गांव में करीब 200 जुड़वा बच्चे हैं। कोडिन्ही को ट्विंस विलेज भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ जुड़वा बच्चों की संख्या नॉर्मल से कहीं ज़्यादा है। इसके पीछे का रहस्य क्या है? साइंटिस्ट और रिसर्चर इस यूनिक घटना का कारण जानने के लिए स्टडी करते रहते हैं।